देखो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया के बीच होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मैच के बारे में, यानी एसए वर्सेस आईएनडी के बीच होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मैच के बारे में। देखो भाइयों, इस मैच में साउथ अफ्रीका की तरफ से दो तीन बड़े नाम नहीं खेलने वाले, तो ऐसे में आपके लिए टीम बनाने का सिनेरियो चेंज रहेगा। साथ ही देखो दोस्तों, ये वाला मैच खेला जाएगा New Wanderers Stadium Johannesburg के ग्राउंड के ऊपर, तो यहाँ की पिच का भी आपको एक अहम योगदान देखने को मिलेगा। तो ऐसे में अगर आपको अच्छी टीम बनानी है और सारे स्टेट्स जाननी है तो वीडियो को पूरा याद से देखिएगा। और साथ ही देखो दोस्तों, वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, आपको ऐसी कमाल कमाल की वीडियोज हर रोज मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये वाला मैच स्टार्ट होगा 14 दिसंबर को शाम को आठ बज के तीस मिनट पे। सबसे पहली बात, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। या तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लो या पहला कमेंट चेक कर लो, वहां पे आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल यहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। टॉस होने के बाद जो भी सारी अपडेट आएगी ना, वो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। और साथ ही देखो दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए 500 का गिव अवे, और गिव अवे का विनर वही होगा जिसके कमेंट के ऊपर सबसे ज्यादा लाइक्स आएंगे। यानी सिंपल सी बात है, कोई भी एक या दो लाइंस का कमेंट करो और जिस भाई के कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक्स आएंगे वो गिव अवे का विनर होगा। या तो कोई इतना इंटरेस्टिंग कमेंट करो कि बंदे आपके कमेंट को लाइक करें, या कोई भी रैंडम एक दो लाइन का कमेंट करो और वीडियो का लिंक अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और उनको बोलो आपके कमेंट को लाइक करें। लेकिन रूल है गिव अवे के, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को पूरा देखना है, ये तीन रूल फॉलो करो, गिव अवे में पार्टिसिपेट करो और पाओ पांच सौ जीतने का मौका। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग कर लेते हो। सबसे पहले हम देख लेते हैं भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेले गए दूसरे टी ट्वेंटी मैच का क्या रिजल्ट देखने को मिला था और क्या फर्स्ट रैंक की टीम देखने को मिली थी। देखो दोस्तों, दूसरे टी ट्वेंटी मैच के अंदर भारत की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ अस्सी रन बनाए थे सात विकेट पे। फिर उस मैच में बारिश आ गई थी। उसके बाद पंद्रह ओवर का मैच हुआ था और साउथ अफ्रीका को एक सौ चौवन रन बनाने थे और साउथ अफ्रीका ने पंद्रह ओवर में एक सौ चौवन रन बना के पांच विकेट से मैच जीत लिया था। अगर उस मैच में हम Team India की तरफ से टॉप परफॉर्मर की बात करें तो तिलक वर्मा ने उस मैच में उनतीस रन बनाए थे, सूर्य कुमार यादव ने छप्पन रन, रिंकू सिंह ने अड़सठ रन बनाए, मुकेश कुमार को दो विकेट मिले और मोहम्मद सिराज को एक विकेट मिला। और आपको फर्स्ट रैंक की टीम में Team India की तरफ से तिलक वर्मा, सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, मुकेश कुमार और मोहम्मद सिराज देखने को मिले थे। वहीं साउथ अफ्रीका की तरफ से अगर हम उस मैच में बात करें तो रीजा हेंड्रिक्स ने उनचास रन बनाए, एडन मार्करम ने तीस रन बनाए, एक विकेट लिया, मार्को येंसन को एक विकेट मिला, जेराल्ड कोएट्जे ने तीन विकेट लिए, लिजार्ड विलियम्स को एक विकेट मिला और मैथ्यू ब्रेट्स ने सोलह रन बनाए थे। और आपको फर्स्ट रैंक की टीम में साउथ अफ्रीका की तरफ से Matthew Breetzke, Reeza Hendricks, Aiden Markram, Marco Jansen, Gerald Coetzee और लिजार्ड विलियम्स देखने को मिले थे। और उस मैच में कप्तान बने थे रिंकू सिंह अड़सठ रनों के साथ और वाइस कप्तान बने थे सूर्य कुमार यादव छप्पन रनों के साथ। और ये आपको फर्स्ट रैंक की एक करोड़ विनर की टीम देखने को मिली थी। हालांकि देखो दोस्तों, इस मैच में न्यूज ये आ रही है कि जेराल्ड कोएट्जे और मार्को येंसन शायद ये वाला मैच नहीं खेलेंगे, क्योंकि ये तीसरे टी ट्वेंटी मैच की स्क्वाड में शामिल नहीं है, जहां तक मैंने न्यूज पढ़ी। अगर खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट है, बाकी शायद ये दोनों मैच नहीं खेलेंगे, बाकी सारे प्लेयर है वो पॉसिबली खेल सकते हैं। तो आप एक आधी टीम इससे आइडिया लेके भी बना सकते हैं।
अब देखो दोस्तों, अगर हम बात करें यहाँ पे New Wanderers Johannesburg के स्टेडियम की pitch report क्या रह सकती है या इस ग्राउंड के Venue के क्या रिकॉर्ड आपको देखने को मिल सकती है। देखो यार, मैं अगर आपको एक लाइन में बोलूँ ना तो यहाँ की पिच आपको एक बैलेंस विकेट देखने को मिलेगी जिसके ऊपर बैट्समैन प्लस बॉलर दोनों ही क्रूशियल निकल के आ सकते हैं। अगर हम इस ग्राउंड के रिकॉर्ड की बात करें तो 31 टी ट्वेंटी मैचों में 15 मैच पहले बैटिंग और 16 मैच सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं और इन 31 मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 175 रन देखने को मिला है। अगर हम बात करें लास्ट के तीन टी ट्वेंटी मैचेस की तो लास्ट टी ट्वेंटी मैच इस ग्राउंड पे खेला गया था वेस्ट इंडीज साउथ अफ्रीका का। उस मैच में वेस्ट इंडीज ने पहले बैटिंग करके 220 रन बनाए 8 विकेट पे, साउथ अफ्रीका 213 रन बना पाई 6 विकेट पे, वेस्ट इंडीज ने 7 रनों से मैच जीता। दोनों इनिंग को मिला के बात करें तो 12 विकेट फास्ट बॉलर एक विकेट स्पिनर को मिला। उससे पहले साउथ अफ्रीका पाकिस्तान का मैच था। साउथ अफ्रीका ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ अट्ठासी रन बनाई 6 विकेट पे, पाकिस्तान एक सौ नवासी रन बना के 4 विकेट से मैच जीत गया, 8 विकेट फास्ट बॉलर और 4 विकेट स्पिनर को मिले। उससे पहले एक मैच फिर से पाकिस्तान साउथ अफ्रीका का था, उसमें पाकिस्तान ने पहले बैटिंग की, 140 रन बनाए 9 विकेट पे, साउथ अफ्रीका 141 रन बना के 6 विकेट से मैच जीत गया, 6 विकेट फास्ट बॉलर और 6 विकेट स्पिनर को मिले। अगर आप देखोगे तो लास्ट के जो तीन मैच है उनमें 220 रन बने, 188 रन बने, 140 रन बने, यानी बैटिंग के लिए ठीक है। उसके साथ साथ अगर आप विकेट देखोगे तो पहले मैच में 14 विकेट गिरे, दूसरे मैच में 12 और तीसरे मैच में 13 विकेट गिरे थे। अगर हम इन तीन मैचों की बात करें तो उनतालीस विकेट गिर चुके हैं, जिसमें 11 विकेट मिले स्पिनर को और 26 विकेट मिले हैं फास्ट बॉलर को। अब सिंपल सी बात है, लास्ट मैच में भी फास्ट बॉलर का दबदबा था, इस मैच में भी यहाँ पे फास्ट बॉलर का दबदबा देखने को मिल रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं इस ग्राउंड के ऊपर स्पिनर का भी एक अहम योगदान देखने को मिल सकता है, क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर recently South Africa T twenty league है ना, जो साउथ अफ्रीका की आईपीएल है ना, उसके मैच खेले गए थे और उन मैचों के अंदर left arm orthodox spinner Roelof van der Merwe ने एक दो मैचों में चार चार विकेट निकाले थे। और इन दोनों टीमों में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर कौन है? रविंद्र जडेजा और केशव महाराज। अगर ये खेलते हैं तो काफी क्रूशियल निकल के आ सकते हैं। बाकी यार यहाँ पे ग्राउंड बैटिंग के लिए अच्छा है और बॉलर भी क्रूशियल रह सकते हैं। बाकी टॉस के वक्त जो भी फाइनल pitch report आएगी वो टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। और हाँ, अभी तक अगर आपने गिव अवे में पार्टिसिपेट नहीं किया ना, ये करना बहुत जरूरी है। 500 जीत सकते हो, जिस भाई के कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक्स आएंगे वो विनर होगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीका की आपको क्या प्लेइंग 11 देखने को मिल सकती है। देखो यार, ये है प्रिडिक्टेड प्लेइंग 11, हो सकता है एक दो प्लेयर का चेंज भी हो जाए, तो मैं आपको रिकॉर्ड सारे प्लेयरों का ही बताऊंगा। अगर हम बात करें तो रीजा हेंड्रिक्स और मैथ्यू ब्रेट्स इनकी तरफ से ओपनर, 3 नंबर पे एडन मार्करम, ये तीन प्लेयर हो गए टॉप ऑर्डर। मिडिल ऑर्डर की बात करें तो Heinrich Klaasen, Tristan Stubbs, David Miller, Keshav Maharaj तक बैटिंग कर लेते हैं। और बॉलिंग की अगर हम बात करें तो एक तो हो गया ओटेनियल बार्टमैन, दूसरा एंदाइल फ्लुंकायो, तीसरा तबरेज शम्सी, चौथा लिजार्ड विलियम्स और पांचवा केशव महाराज और छठा बॉलिंग ऑप्शन की तरफ से आपको देखने को मिल सकता है एडन मार्करम, जो कि इनका खुद का कप्तान है। अब अगर एक आधा चेंज होता है, मान लेते हैं बाई चांस केशव महाराज ना खेले या ओटेनियल बार्टमैन ना खेले, तो इनके जगह ब्यू हेंड्रिक्स या नरेंद्र बर्गर को मौका दिया जा सकता है, ये एक आधा पॉसिबल चेंज हो सकता है। या फिर ट्रिस्टन स्टब की जगह डोनोवन फरेरिया को मौका दिया जा सकता है, ये एक दो पॉसिबल चेंज हो सकता है। बाकी हाई चांस इनकी तरफ से आपको यही प्लेइंग 11 देखने को मिलने वाली है।
अब देखो दोस्तों, अगर हम टीम इंडिया की बात करें ना, देखो टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन का अंदाजा लगा पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, क्योंकि टीम इंडिया ने लास्ट मैच में कुलदीप यादव को खिलाया और वर्ल्ड टी ट्वेंटी के नंबर वन बॉलर रवि बिश्नोई को ड्रॉप कर दिया। अगर इतने बड़े बड़े टीम उल्ट फेर कर रही है तो प्लेइंग इलेवन का अंदाजा लगा पाना मुश्किल है। लेकिन मैं आपको बता देता हूं, शुभमन गिल के साथ ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग करने आ सकते हैं, या फिर शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़ में से कोई एक खेल के यशस्वी जायसवाल भी ओपनिंग करने आ सकते हैं। वो आपको प्लेइंग इलेवन आएगी तब पता चल जाएगा। तीन नंबर पर तिलक वर्मा, उसके बाद मिडिल ऑर्डर की बात करें तो सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, जितेश शर्मा, रविंद्र जडेजा तक बैटिंग कर लेते हैं। बॉलिंग की बात करें तो मुकेश कुमार, मोहम्मद सिराज दो बॉलर ये, तीसरा बॉलर रविंद्र जडेजा, चौथा बॉलर कुलदीप यादव, रवि बिश्नोई में से जो भी खेलेगा वो रहेगा, और पांचवा बॉलर अर्शदीप सिंह और दीपक चाहर में से जो भी खेलेगा वो रहेगा। अब सिंपल सी बात है, एक चीज और ध्यान रखना, इस ग्राउंड के ऊपर जब इंडिया की टीम ने लास्ट टी ट्वेंटी मैच खेला था ना Johannesburg के ग्राउंड के ऊपर, वो खेला था दो हज़ार सत्रह में, और उस मैच के अंदर टी ट्वेंटी मैच के अंदर पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए पांच विकेट चटकाए थे। अब इंडिया की तरफ से अर्शदीप सिंह, दीपक चाहर और मोहम्मद सिराज है ना, ये पावर प्ले के बॉलर आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर इनमें से कोई खेलता है तो आपके लिए ग्रैंड लीग का डायरेक्ट ट्रंप निकल के आ सकता है। बाकी यार सिंपल सी बात है, यहाँ पे अगर ईशान किशन खेलता है तो जितेश शर्मा की खेल की जगह खेलेगा और फिर वो ईशान किशन इंपॉर्टेंट निकल के आ जाएगा। उसके अलावा अगर श्रेयस अय्यर खेलता है तो तिलक वर्मा की जगह खेलेगा। अगर यहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़ खेलता है तो गिल या फिर यशस्वी जायसवाल में से किसी की जगह खेल सकता है। ये चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी क्योंकि इंडिया की प्लेइंग इलेवन का अंदाजा लगा पाना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए अब हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे। वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो भाइयों वीडियो में आगे बढ़े और प्लेयरों का रिकॉर्ड देखें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अभी तक अगर आपने माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड नहीं किया ना तो डाउनलोड कर लो यार। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में आपको लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। और अगर माई इलेवन सर्कल ऐप पे आप मेगा लीग के अंदर इस मैच में फर्स्ट रैंक लाते हो तो आप जीत सकते हो एक crore as a first prize. साथ ही जो नए यूजर है ना उनके लिए एक खास ऑफर है। अगर आप अभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है, पहले कमेंट में जो लिंक दिया है, उससे my eleven circle app download करते हो और विद इन वन आवर आप मेगा जीएल ज्वाइन करते हो ना, तो आप मात्र एक रुपए में ज्वाइन कर सकते हो। यह नए यूजर के लिए ऑफर। और पुराने यूजर के लिए आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको कम कंपटीशन देखने को मिलता है as compare to other fantasy platform, तो आपके जीतने के चांस चाहे दस परसेंट ही बढ़े लेकिन कुछ तो बढ़ते हैं। वहीं देखो दोस्तों, अगर आप हमारे डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड करते हो ना तो आपको पंद्रह सौ रुपए का बोनस मिलेगा और फर्स्ट टाइम डिपॉजिट करने पे ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। अगर आप डिपॉजिट करते टाइम हमारा कूपन कोड MECNEW यूज करते हो तो भी ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा। कूपन कोड भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में मिल जाएगा। और साथ ही फर्स्ट प्राइज आपको पता है एक करोड़ है मेगा जीएल के अंदर, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करो, my eleven circle app download करो, खेलना स्टार्ट करो। अब देखो दोस्तों, हम सबसे पहले देख लेते हैं साउथ अफ्रीका के प्लेयरों का रिकॉर्ड, उसके बाद हम टीम इंडिया के प्लेयरों का रिकॉर्ड देखेंगे और उसके बाद हम टीम बनाएंगे। साउथ अफ्रीका की तरफ से सबसे पहला नाम है रिजा हेंड्रिक्स, जो कि राइट हैंडेड बैट्समैन है। लास्ट मैच के अंदर इस प्लेयर ने शानदार उनचास रनों की पारी खेली थी।
अगर हम इंडिया के खिलाफ बात करें तो आठ मैचों में 213 रन है 25.4 की एवरेज से, और Johannesburg के ग्राउंड के ऊपर चार मैचों में दो रन है इकसठ पॉइंट आठ की एवरेज से। Johannesburg के ग्राउंड के ऊपर इकसठ पॉइंट आठ की एवरेज कैरी करता है ये प्लेयर। और लास्ट टाइम जब 2017 में टीम इंडिया ने इस ग्राउंड पे मैच खेला था ना, उस मैच में इस प्लेयर ने बेहतर रन बनाए थे टीम इंडिया के खिलाफ। तो यहाँ पे तगड़े रिकॉर्ड कैरी करता है। बस इस प्लेयर को एक ही खिलाड़ी से खतरा रह सकता है, उस खिलाड़ी का नाम है दीपक चार। अब दीपक चार को टीम इंडिया इस मैच में मौका देती है तो दीपक चार यहाँ पे रीजा हेंड्रिक्स के लिए खतरा रह सकता है, अदरवाइज आप इसको अपनी मैक्सिमम टीमों में ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद है मैथ्यू ब्रेड्स, राइटी बैट्समैन है। इंडिया के खिलाफ लास्ट मैच के अंदर 16 रन बनाए थे। अगर हम ग्राउंड की बात करें तो एक मैच में अट्ठाईस रन है इस ग्राउंड के ऊपर। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो 16, छियालीस, अड़तालीस, अट्ठाईस, तीन, उनतीस डिसेंट फॉर्म देखने को मिल रही है। लेकिन लास्ट मैच में प्लेयर अनफॉर्चुनेटली रन आउट हो गया था। बाकी यंगस्टर प्लेयर है, इंपॉर्टेंट रह सकता है, ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल रह सकता है, रिस्क लो तो। उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास यहाँ पे साउथ अफ्रीका की तरफ से है Aiden Markram, righty batsman, off break bowler, कप्तान है साउथ अफ्रीका की टीम का। लास्ट मैच में तीस रन बनाए, एक विकेट लिया था। अगर हम इंडिया के खिलाफ बात करें तो अब तक चार मैचों में 140 रन है छत्तीस पॉइंट सात की एवरेज से, और इस ग्राउंड के ऊपर चार मैचों में 155 रन है इक्यावन पॉइंट सात की एवरेज से और एक विकेट। अब देखो यहाँ पे मार्करम की इक्यावन पॉइंट सात की एवरेज इस ग्राउंड के ऊपर और रीजा हेंड्रिक्स की इकसठ पॉइंट आठ की एवरेज है। दोनों की एवरेज काफी कमाल की है और मार्करम बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है। उसके बाद हमारे पास साउथ अफ्रीका की तरफ से हेनरिच क्लासन, राइटी बैट्समैन है, विकेट कीपिंग करने आता है। लास्ट मैच में सात रन बनाए थे। उससे पहले अगर हम इस प्लेयर की रिसेंट फॉर्म की बात करें तो छह, सोलह, एक, इक्कीस, पंद्रह, उनतालीस एवरेज परफॉर्मेंस है। इंडिया के खिलाफ सात मैचों में दो सौ सत्रह रन बत्तीस की एवरेज से, और इस ग्राउंड के ऊपर पांच मैचों में एक सौ बारह रन सैंतीस पॉइंट तीन की एवरेज से। देखो यार ये प्लेयर क्रूशियल रह सकता है अगर साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करे उस केस के अंदर, क्योंकि फिर ये बैटिंग से भी अच्छा परफॉर्म कर सकता है और फिर ये विकेट के पीछे एक दो कैच पकड़ेगा तो उससे भी पॉइंट दे सकता है। बाकी सेफ ऑप्शन है, चाहो तो मैक्सिमम टीमों में ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर ईशान किशन खेलता है ना इंडिया की तरफ से, फिर ईशान किशन भी एक तगड़ा ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद हमारे पास है डेविड मिलर, साउथ अफ्रीका की तरफ से लेफ्टी बैट्समैन है। लास्ट मैच के अंदर सत्रह रन बनाए थे इंडिया के खिलाफ, उससे पहले ग्यारह, दस, अड़तालीस, सत्रह, उनसठ, उन्नीस और एक सौ छह रन। अगर हम बात करें इस ग्राउंड के ऊपर तो चार मैचों में छियासी रन है तिरालीस की एवरेज से, और हेड टू हेड में इंडिया के खिलाफ पंद्रह मैचों में थ्री सेवेंटी नाइन रन है सैंतालीस पॉइंट चार की एवरेज से। अगर आप हेड टू हेड में बात करोगे ना तो डेविड मिलर की आउटस्टैंडिंग फॉर्म है इंडिया के खिलाफ, लेकिन डेविड मिलर का एक ही इशू है कि ये बैटिंग बहुत नीचे करने आता है। अगर साउथ अफ्रीका के टॉप ऑर्डर के प्लेयर जल्दी आउट होते हैं तो मिलर ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल निकल के आ सकता है। उसके बाद साउथ अफ्रीका की तरफ से ट्रिस्टन स्टब राइटी बैट्समैन है। अगर हम बात करें रिसेंट फॉर्म की तो लास्ट मैच में चौदह रन बनाए थे, उससे पहले पच्चीस, सत्ताईस, जीरो, बीस, पाँच, पाँच एवरेज ही परफॉर्मेंस है। इस ग्राउंड के ऊपर सत्रह का एवरेज है, इंडिया के खिलाफ नौ पॉइंट सात का एवरेज है। इतना अच्छा परफॉर्मेंस तो अब तक नहीं दे पाया है, लेकिन वही बात है यार, प्लेयर है, बैटिंग आती है, डिफरेंशियल भी निकल के आ सकता है।
उसके बाद हमारे पास है Nandre Burger, left arm fast medium pacer है। जो क्या नरेंद्र बुर्गर है ना, इसका खेलने का चांस थोड़ा कम है, गारंटी नहीं कि खेलेगा नहीं खेलेगा, लेकिन मैं आपको रिकॉर्ड बता देता हूँ। इस प्लेयर ने तिरालीस टी ट्वेंटी मैचों में इक्यावन विकेट निकाले हैं, ये डोमेस्टिक टी ट्वेंटी मैच, इस ग्राउंड के ऊपर चार मैचों में तीन विकेट निकाले हैं। Left arm fast medium pacer है, ध्यान रखना left arm fast medium pacer है, अगर खेलेगा तो पूरे चार ओवर की बॉलिंग करेगा। उसके बाद है Andile Phehlukwayo, lefty batsman, right arm medium pacer. देखो लास्ट मैच के अंदर जब साउथ अफ्रीका की टीम फुल स्ट्रेंथ के साथ खेल रही थी ना, तब एंडाइल फ्लुंगकायो का इतना काम नहीं था। लेकिन अगर इस मैच के अंदर जेराल्ड कोएट्जे और मार्को येंसन दो स्टार प्लेयर बाई चांस ना खेले ना, तो उस केस के अंदर एंडाइल फ्लुंगकायो चार ओवर की तो बॉलिंग करेगा, प्लस बैटिंग से कंट्रीब्यूट कर सकता है। अगर हम इस प्लेयर के इस ग्राउंड पे रिकॉर्ड की बात करें तो एक मैच में दो विकेट इस ग्राउंड पे है और इंडिया के खिलाफ पांच मैचों में इक्कीस रन और तीन विकेट है। ये प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग का डिफरेंशियल भी निकल के आ सकता है। उसके बाद हमारे पास है Ottniel Baartman, right arm fast medium pacer है। अगर आप ओटेनियल बार्टमैन का इस ग्राउंड पे रिकॉर्ड की बात करोगे तो एक मैच में दो विकेट है। अगर जेराल्ड कोएट्जे ना खेले तो बार्टमैन खेल सकता है, बार्टमैन खेलता तो डेथ ओवर में बॉलिंग करने आ सकता है। अगर आप इसकी रिसेंट फॉर्म की बात करो तो जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, लास्ट के पांच छह मैचों में एक मैच को छोड़ दो, हर मैच में विकेट निकाले हैं। ऑब्वियस सी बात है, खेलेगा तो चार ओवर की बॉलिंग कर सकता है। उसके बाद है Keshav Maharaj, left arm orthodox spinner. India के खिलाफ नौ मैचों में आठ विकेट है। इस ग्राउंड पे कोई विकेट नहीं निकाला क्योंकि मैच ही एक खेला है, लेकिन रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है। लेकिन एक बात बताता हूँ आपको कि Johannesburg का जो ग्राउंड है ना, इस ग्राउंड के मैं रिकॉर्ड देख रहा था, तब मैंने साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग के इस ग्राउंड पे खेले गए सात आठ मैचों के रिकॉर्ड देखे और मैंने वहां पे ये पाया कि रोल्फ वंडरमेरवे एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है नेदरलैंड का, उसने साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग में इस ग्राउंड पे तीन तीन चार चार विकेट निकाले थे। तो यहाँ पे केशव महाराज भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है और केशव महाराज का वर्ल्ड कप भी काफी अच्छा गया था। इंपॉर्टेंट प्लेयर, ग्रैंड लीग का सीवीसी का option out of the box risk लो। उसके बाद हमारे पास है Lizaad Williams, right arm fast medium pacer है। लास्ट मैच में एक विकेट निकाला था, इस ग्राउंड के ऊपर तीन मैचों में चार विकेट है। ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि लिजार्ड विलियम एक कमाल का बॉलर है, इंपॉर्टेंट रह सकता है, पावर प्ले और डेथ दोनों में बॉलिंग करने आता है। उसके बाद उसके बाद बी हेंड्रिक्स है। देखो अगर नरेंद्र बुर्गर ना खेले, ओटेनियल बार्टमैन ना खेले तो उसकी जगह हेंड्रिक्स खेल सकता है। हेंड्रिक्स का एक ही प्लस पॉइंट है कि एक तो left arm fast medium pacer है, दूसरा इंडिया के खिलाफ दो मैचों में चार विकेट है, यानी इंडिया के खिलाफ दो विकेट पर मैच का एवरेज है, खेलेगा तो डिफरेंशियल रह सकता है। उसके बाद हमारे पास है Tabraiz Shamsi, left arm chinaman spinner है। लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, इस ग्राउंड के ऊपर छह मैचों में छह विकेट है, आपको पता है इसके बारे में तो। उसके बाद डोनोवन फरेरिया राइटी बैट्समैन है, इस ग्राउंड के ऊपर अब तक एक मैच में अड़तालीस रन बनाए हैं। लेकिन डोनोवन फरेरिया की एक खास बात क्या है कि कभी बार ऑफ ब्रेक बॉलिंग कर लेता है और प्लेयर ये तगड़ा है, इस ग्राउंड के ऊपर एक मैच में अड़तालीस रन भी बनाए हुए हैं, तो ये चीज आप देख सकते हो। ये आपको साउथ अफ्रीका के ऑलमोस्ट सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है जो पॉसिबली इस मैच के अंदर खेल सकते हैं। बाकी यार देखो मैंने अभी न्यूज देखी ना, उसके हिसाब से क्या है कि जेराल्ड कोएट्जे और मार्को येंसन इस मैच में अनअवेलेबल रह सकते हैं, लेकिन अगर जेराल्ड कोएट्जे और मार्को येंसन ये मैच खेले ना तो आंख बंद करके टीम में ले लेना। मैंने यह बात आपको लास्ट मैच ही बोली थी, ये बात अब भी बोल रहा हूँ। देखो दोस्तों मैंने आपको टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन ऑलरेडी अंदाजा लगा दिया मेरा।
जायसवाल या गायकवाड़ टॉप ऑर्डर मेरे को थोड़ी कंफ्यूजन है, थोड़ी बॉलिंग भी कंफ्यूजन, मिडिल ऑर्डर तो वही रहेगा, क्योंकि यार इंडिया एक्सपेरिमेंट कर रही है। पता नहीं पिछले साल वर्ल्ड कप से पहले भी इन्होंने एक्सपेरिमेंट किए थे, कभी कोई कप्तान बना था, कभी धवन को कप्तान बना रहे थे, कभी किसको बना रहे थे। इस साल भी एक्सपेरिमेंट कर रही है। मैं लास्ट मैच में उम्मीद कर रहा था कि रवि बिश्नोई खेलेगा, लेकिन कुलदीप यादव को खिला लिया। कुलदीप यादव को रन भी पड़े और मात्र एक विकेट मिला, वो भी कोई मतलब नहीं था उस विकेट का, वो भी सूर्य कुमार यादव ने बहुत शानदार कैच पकड़ा तब जाके विकेट मिला। उसके अलावा मैं उम्मीद करा दीपक चार को खिलाएंगे, इन्होंने अर्शदीप सिंह को खिला लिया। अब दीपक चार का रिकॉर्ड भी डिसेंट है साउथ अफ्रीका के खिलाफ और इन्होंने फिर अर्शदीप को मौका दे दिया। उसके अलावा मैं ये उम्मीद कर रहा था कि गायकवाड़ को मौका देंगे, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल से ओपनिंग करवा दी, श्रेयस अय्यर की जगह तिलक वर्मा को रख लिया। तो यहाँ पे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, क्या पता प्लेइंग इलेवन मैं तो ये मान के चला हूँ, बाकी मैं आपको रिकॉर्ड सारे प्लेयरों का बता देता हूँ। सबसे पहला नाम है शुभमन गिल। साउथ अफ्रीका के खिलाफ लास्ट मैच में जीरो रन बनाए थे। उससे पहले अगर हम बात करें तो सत्तर छः सात तीन एक सौ छब्बीस ग्यारह। देखो अगर हम लास्ट के पांच छह मैचेस की बात करें तो एक मैच में सत्तर, एक मैच में एक सौ छब्बीस रन, बाकी ऑलमोस्ट सारे मैचों में फ्लॉप रहा है। लेकिन प्लेयर अच्छा है, चेजिंग अगर इंडिया की टीम करे तो सीवीसी का भी ऑप्शन निकल के आ सकता है। उसके बाद ऋतुराज गायकवाड़ है। गायकवाड़ की बात करें तो लास्ट वाला मैच तो नहीं खेले थे, उससे पहले दस बत्तीस एक सौ तेईस अट्ठावन जीरो चालीस डिसेंट फॉर्म है गायकवाड़ की, और टेक्निकल प्लेयर भी है गायकवाड़, ऐसा नहीं कि आउट ऑफ आउट प्लेयर है, टेक्निकल प्लेयर है। ये प्लेयर खेलेगा तो इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद है यशस्वी जायसवाल। देखो जायसवाल ने लास्ट मैच में जीरो रन बनाए थे, उससे पहले इक्कीस सैंतीस छह तिरपन इक्कीस जीरो सौ। देखो यार यशस्वी जायसवाल है हिट एंड मिस प्लेयर, आते ही मारने की कोशिश करेगा। अगर बॉल बैट पे सही से आती है तो ये प्लेयर ऐसा है पच्चीस बॉलों में पचास रन बना देगा, और अगर बॉल थोड़ी बहुत स्विंग होती है तो जल्दी आउट भी हो सकता है। अब जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़ और शुभमन गिल में से कोई दो खेलेंगे और जो दो खेलेंगे वो ओपनिंग करने आएंगे, सिंपल सी बात है। उसके बाद हमारे पास है श्रेयस अय्यर। देखो अय्यर की बात करें तो अब तक लास्ट के पांच छह मैचेस की बात करोगे ना तो एक मैच में तिरपन और एक मैच में चौंसठ रन है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ आठ मैचों में एक सौ सोलह रन है, उन्नीस पॉइंट तीन की एवरेज। या तो अय्यर खेलेगा या अय्यर की जगह तिलक वर्मा खेलेगा, जिन्होंने लास्ट मैच में उनतीस रन बनाए थे। तिलक वर्मा का रिसेंट फॉर्म भी थोड़ा डिसेंट ही है, लेकिन अगर अय्यर खेलता है तो इंपॉर्टेंट है, अगर तिलक वर्मा खेलेगा तो एक डिसेंट ऑप्शन है, लास्ट मैच में उनतीस रन भी बनाए थे। उसके बाद है सूर्य कुमार यादव। यादव की आउटस्टैंडिंग फॉर्म चल रही है टी ट्वेंटी के अंदर, लास्ट मैच में छप्पन रन बनाए थे। साउथ अफ्रीका के खिलाफ पांच मैचों में दो सौ तिरालीस रन बना चुका है, बासठ पॉइंट तीन की एवरेज से। तो यादव तो एक कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी वाला ऑप्शन है भाई, लास्ट मैच में मैंने आपको बोला था, अब फिर से दोबारा यही बात मैं आपको बोल रहा हूं, आंख बंद करके बनाया जाने वाला प्लेयर है। उसके बाद हमारे पास है जितेश शर्मा और ईशान किशन। अब देखो यार लास्ट में जितेश शर्मा खेला था, फ्लॉप हो गया था। ईशान किशन अगर खेलता ना तो ईशान किशन के साउथ अफ्रीका के खिलाफ पांच मैचों में दो सौ छह रन है, इकतालीस पॉइंट दो की एवरेज से। वो अगर रिसेंट फॉर्म की बात करोगे ना तो लास्ट में से एक मैच में जीरो पे आउट था, उससे पहले बावन बावन सताइस छः एक, लगातार तीन मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस, दो फिफ्टी थी। मेरे को ये समझ में नहीं आया कि इंडिया की टीम ने ईशान किशन की जगह जितेश शर्मा को इस मैच में क्यों खिलाया, लेकिन इस मैच में उम्मीद करता हूँ ईशान किशन खेले। ईशान किशन खेलेगा तो मैं टीम के अंदर हंड्रेड एंड वन परसेंट लूंगा और वाइस कैप्टन भी बनाने लायक प्लेयर है ही।
उसके बाद हमारे पास है रिंकू सिंह। देखो रिंकू सिंह का मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि रिंकू सिंह ऐसा प्लेयर है कि अगर बैटिंग आ गई तो ये फैंटेसी की फर्स्ट रैंक की टीम में आ जाएगा। अगर आप लास्ट के आठ मैच देखोगे ना तो एक मैच में छह रन बना के आउट हुआ है, बाकी लास्ट मैच में अड़सठ रन बना के कप्तान बना था, उससे पहले छियालीस रन, इकतीस रन, बाईस रन, सैंतीस रन, अड़तीस run, out of the box differential player है। लेकिन एक इशू है यही कि बैटिंग थोड़ा नीचे करने आता है। अब अगर टॉप ऑर्डर इंडिया का चल गया तो इसकी बैटिंग कितने आती है वो डिपेंड करने वाली बात है। उसके बाद है Ravindra Jadeja, lefty batsman, left arm orthodox spinner है। लास्ट मैच में उन्नीस रन जीरो विकेट थे, उससे पहले एक विकेट, उससे पहले पैंतीस रन जीरो विकेट, सत्ताईस रन एक विकेट, सोलह रन एक विकेट, छियालीस रन जीरो विकेट, बाईस रन, पैंतालीस रन, एक रन, तीन विकेट। देखो एवरेज परफॉर्मेंस है, लास्ट मैच में फ्लॉप भी था, लेकिन अगर Team India यहाँ पे पहले बॉलिंग करती है ना तो जडेजा को टीम में रखना भी मस्ट रहेगा, उसके अलावा चाहो तो कैप्टन भी बना सकते हो, क्योंकि फिर ये चार ओवर की बॉलिंग करेगा और विकेट निकालने के चांस बढ़ जाएंगे और सेकंड इनिंग में बैटिंग करने भी आ सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है रवि बिश्नोई और कुलदीप यादव। लास्ट मैच कुलदीप यादव खेला था, उसने एक विकेट निकाला था। अगर ये मैच रवि बिश्नोई खेलता है तो मैं हंड्रेड एंड वन परसेंट मेरी टीम में लूंगा, चाहे मेरे को लॉस हो जाए, क्योंकि रवि बिश्नोई टी ट्वेंटी का करंट की डेट में नंबर वन बॉलर है। आप देखो लास्ट मैच तो खेला नहीं था, उससे पहले दो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, ये जो चार पांच मैच थे ना ये खेले थे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में। और इन मैचों की खास बात क्या थी, हर मैच में पहला विकेट बोल्ड लिया था, हर मैच में पहला विकेट बोल्ड आउट किया था सामने वाले प्लेयर को। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आउटस्टैंडिंग फॉर्म में। हाँ कुलदीप यादव को भी ट्राई किया जा सकता है अगर खेले तो, पर वो पिच की कंडीशन को देख के हम डिसाइड करेंगे। अब अगर रवि बिश्नोई खेलता तो मैं हंड्रेड परसेंट लूंगा। उसके बाद हमारे पास है दीपक चार। देखो यार दीपक चार की बात करें ना तो लास्ट वाला मैच नहीं खेला था, लेकिन साउथ अफ्रीका के खिलाफ पांच मैचों में इकतीस रन और पांच विकेट है। दूसरा स्विंग बॉलर है अपने पास अर्शदीप सिंह। अर्शदीप सिंह ने लास्ट मैच में जीरो विकेट निकाले थे और अगर हम साउथ अफ्रीका के खिलाफ बात करें तो चार मैचों में सात विकेट है। Head to head record Arshdeep Singh का आउटस्टैंडिंग है साउथ अफ्रीका के खिलाफ। यहाँ पे दीपक चार और अर्शदीप सिंह में से कोई एक खेलना चाहिए। मेरा वोट दीपक चार की तरफ जाता है, लेकिन अगर अर्शदीप सिंह खेलता है तो भी आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि 2017 के अंदर जब इंडिया की टीम ने इस ग्राउंड के ऊपर लास्ट वनडे नहीं लास्ट टी ट्वेंटी मैच खेला था ना, वहां पे भुवनेश्वर कुमार ने पांच विकेट निकाले थे टी ट्वेंटी मैच में। तो स्विंग बॉलर या तो अर्शदीप सिंह हो गया या मोहम्मद सिराज हो गया या दीपक चार हो गया, इनमें से कोई एक चमक सकता तगड़े वाला। हालांकि मैं अभी सिराज पे ज्यादा ट्रस्ट दिखा रहा हूं क्योंकि लास्ट मैच में सिराज ने आउटस्टैंडिंग बॉलिंग की थी और रिसेंट फॉर्म भी काफी अच्छा है। उसके बाद मुकेश कुमार को आपको पता है लास्ट मैच में दो विकेट निकाले थे, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है और डेथ में बॉलिंग करने का स्पेशलिस्ट माना जाता है ये प्लेयर। अगर इंडिया पहले बॉलिंग करे तो इंपॉर्टेंट है, सेकंड में भी ट्राई किया जा सकता है। ये आपको Team India के ऑलमोस्ट सारे प्लेयरों का रिकॉर्ड देखने को मिल रहा है। अब देखो दोस्तों हम टीम देख लेते हैं। ये है मेरी सबसे पहले एक सेफ टीम।
जिसके अंदर मैंने विकेट कीपर में हेनरिच क्लासन को लिया है, बैटिंग में रिंकू सिंह, सूर्य कुमार यादव, रिजा हेंड्रिक्स और शुभमन गिल को लिया है, ऑलराउंडर में मार्करम और जडेजा को लिया है, बॉलिंग में सिराज, लिजार्ड विलियम्स और केशव महाराज को लिया है, कप्तान मार्करम को बनाया, वाइस कप्तान सूर्य कुमार यादव को बनाया है। ये है दस प्लेयर। ग्यारह प्लेयर आप जायसवाल, गायकवाड़, तबरेज शम्सी, केशव महाराज। अगर महाराज खेलता है तो महाराज को ले लूंगा, शम्सी को ले सकते हो, गायकवाड़ को ले सकते हो, जायसवाल को ले सकते हो, किसी को भी ले सकते हो, वो आपकी चॉइस रहेगी। हाँ, अगर आप इंडिया के किसी बैटर पे रिस्क लो तो यहाँ पे आप एंडाइल फ्लुंगक्वायो जैसे प्लेयर को मौका दे सकते हो, थोड़ा रिस्क लेके, पर वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। हाँ, अर्शदीप सिंह के पे भी रिस्क ले सकते हो अगर चाहो तो, वो आपकी अपनी चॉइस ही रहेगी। वहीं देखो यार, My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लो, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। इस मैच में मेगा लीग में फर्स्ट रैंक लाते हो तो जीत सकते हो एक crore as a first prize. Come competition है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके My11Circle App को डाउनलोड कर लो। अब मैं आपको मेरी एक मेगा ग्रैंड लीग की थोड़ी रिस्क वाली टीम दिखा देता हूँ। वो तो थी थोड़ी सेफ टीम, ये थोड़ी रिस्क की टीम है। विकेट कीपर में क्लासन है, बैटिंग में रिंकू सिंह, सूर्य कुमार यादव, रिजा हेंड्रिक्स और शुभमन गिल है। ऑलराउंडर में मार्करम और जडेजा, बॉलिंग में मोहम्मद सिराज, लिजार्ड विलियम्स, तबरेज शम्सी और कुलदीप यादव है। कप्तान मोहम्मद सिराज को बनाया, वाइस कप्तान सूर्य कुमार यादव को बनाया, थोड़ा सा रिस्क लेके। अब ये रिस्क मैंने उसी हिसाब से लिया 2017 वाले मैच को थोड़ा कंसीडर करके। अब यहाँ पे कुछ चेंजेस आप कर सकते हो, जैसे यहाँ पे अगर मान लेते हैं कुलदीप यादव ना खेले तो रवि बिश्नोई ले सकते हो। अगर यहाँ पे शम्सी की जगह चाहो तो केशव महाराज एक सेफ ऑप्शन है, या अगर आप लिजार्ड विलियम्स की जगह चाहो तो ओटेनियल बार्डमैन है, नरेंद्र बर्गर है, या फिर ब्यू हेंड्रिक्स है, जो भी खेले वो एक सेफ ऑप्शन है। उसके अलावा कुछ प्लेयर और बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे क्लासन लिए, अगर ईशान किशन खेलेगा तो क्लासन ईशान किशन दोनों के कॉम्बो के साथ भी जा सकते हो। ऐसे आपको चेंज तो करना पड़ेगा। जैसे एंदाइल फ्लुंकायो ओटानियल बार्टमैन है, दोनों रिस्की प्लेयर ग्रैंड लीग का, लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर काफी अच्छे रिकॉर्ड कैरी करते हैं। उसके अलावा रवि बिश्नोई खेलेगा तो आपको पता है टी ट्वेंटी का नंबर वन बॉलर। उसके अलावा तबरेज शम्सी और केशव महाराज के बीच में किसी एक को पिक किया जा सकता है। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कैप्टनसी के अंदर रिस्क लिया है, चाहो तो जडेजा को भी कैप्टन बना सकते हो। बाकी देखो फाइनल टीम आपको खुद ही बनानी पड़ेगी, और ये चीज़ ध्यान रखना कि इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम है। और एक चीज़ और ध्यान रखना, टॉस के बाद जो भी फाइनल pitch report आएगी, टीम आएगी, वो मैं टेलीग्राम पे दूंगा, क्योंकि मेरे को प्लेइंग इलेवन में, इंडिया की प्लेइंग इलेवन में थोड़ी इशू है, क्योंकि मैं यहाँ पे अभी मैंने शम्सी और लिजार्ड विलियम्स लास्ट मैच को देखते हुए ले लिया, लेकिन अगर नरेंद्र बर्गर खेलता है, ओटेनियल बार्टमैन खेलता है, ब्यू हेंड्रिक्स, इनमें से कोई खेलता है या इंदाइल फ्लुंकायो है, तो मैं कंडीशन के हिसाब से उनमें से किसी को ले सकता हूँ। तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, कहीं आप बाद में कमेंट करो कि भाई आपने टेलीग्राम बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं लग रहा। उसके अलावा रवि बिश्नोई जैसे ऑप्शन है। ये मेरी तरफ से प्रेडिक्शन थी, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी, लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और इस खेल के अंदर वित्तीय जोखिम आदत लग सकती है, सोच समझ के खेलिएगा। धन्यवाद।